वीडियो के इस अंक में हम आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं। आज का हमारा विषय है अशुद्धियों का शोधन यानी rectification ऑफ एरर्स। जब भी कभी भी हम लोग अकाउंटिंग प्रोसेस के अंदर तलपट का निर्माण कर चुके होते हैं यानी ट्रायल बैलेंस हम बना चुके होते हैं, तो ट्रायल बैलेंस बनाने का एक उद्देश्य जो अभी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि एक उद्देश्य होता है कि इसमें कोई कोई गणितीय अशुद्धि तो नहीं है, या फिर ये कहें कि कोई इसमें लेखांकन की दृष्टि से कोई त्रुटि तो नहीं रह गई है, और अगर त्रुटि रह गई है तो उसका पता कैसे लगाया जाए। यदि हमें त्रुटि का पता चल जाता है तो हम लोग उनका शोधन करते हैं, जिसका नाम है अशुद्धियों का शोधन यानी rectification ऑफ एरर्स। तो यही आज हमारा विषय है। इस विषय को समझें उससे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि अशुद्धियाँ कितने प्रकार की होती हैं और उसको हम लोग क्या वो खाता बही को कैसे प्रभावित करती हैं, वो एक पक्षीय होती हैं या द्विपक्षीय होती हैं। उससे पहले हम इसके बारे में प्रकार के बारे में जानना चाहेंगे। अशुद्धियों के प्रकार। अशुद्धियों के प्रकार के बारे में जब हम लोग चर्चा करते हैं तो सबसे पहले हम ये तय करते हैं कि क्या ये क्लैरिकल एरर्स है या अकाउंटिंग एरर्स है। इसी के आधार पर हम लोग इसको लेके चलते हैं। सबसे पहले क्लैरिकल एरर्स यानी कि लिपिकीय अशुद्धियाँ, क्लैरिकल एरर्स। बच्चों हमने इसको क्या नाम दिया? क्लैरिकल्स, क्योंकि अकाउंटिंग का काम यानी लेखांकन का काम हम लोग सारे मिलके करते हैं, मानवीय काम है। जब हम कोई काम करते हैं तो उसमें अशुद्धि होने की संभावना बनी रहती है, इसीलिए उसको नाम दिया गया क्लैरिकल एरर्स, जिनको हमने आगे वर्गीकृत किया है लोप अशुद्धि, error of omission, error of omission. ये भी दो प्रकार की होती हैं, आंशिक यानी पार्शियल, पूर्ण यानी कंप्लीट ओमिशन, यानी कंप्लीट ओमिशन। लिपि की अशुद्धि, उसमें सबसे पहले हमने ली लोप अशुद्धि। लोप अशुद्धि यानी कि एरर ऑफ ओमिशन है। एरर ऑफ ओमिशन दो होती हैं, आंशिक और पूर्ण यानी पार्शियल और कंप्लीट। दूसरी होती है error of commission, error of commission, जिसको हम खातों की अशुद्धि भी बोलते हैं, एरर ऑफ कमीशन। इसके क्या एग्जाम्पल हैं, क्या उदाहरण है? तीसरा है संपूरक अशुद्धि, कंपनसेटिंग एरर्स, कंपनसेटिंग एरर। कई लोग इसे क्षतिपूरक अशुद्धि भी बोल देते हैं। दूसरा जो प्रकार है वो है सैद्धांतिक अशुद्धियाँ, error of principle, error of principle, सैद्धांतिक अशुद्धि, सैद्धांतिक अशुद्धि। इन सारी अशुद्धियों को एक बार थोड़ा सा उदाहरण की सहायता से स्पष्ट करने की कोशिश करते हैं। एरर ऑफ ओमिशन, जब भी कभी भी हम किसी भी लेन देन को लिखते हैं, मान लेते हैं कि हमने राम से दो हज़ार रुपये का माल खरीदा, हमने राम से दो हज़ार रुपये का माल खरीदा। यदि हम राम से दो हज़ार रुपये का माल खरीदते हैं तो हम उसको जर्नल में एंट्री बनाएंगे, purchase account debit to Ram दो हज़ार रुपये। अगर हमने राम से दो हज़ार रुपये का माल खरीदा तो हमने एंट्री बनाई purchase account debit to Ram. परंतु जब इसको हमने लेजर में पोस्ट करना शुरू किया, यानी उसकी खतौनी करनी शुरू की, तो परचेज अकाउंट में हम दो हज़ार रुपये पोस्टिंग करना भूल गए। तो एक साइड पे हमने पोस्टिंग नहीं की, इसीलिए हम इसको पार्शियल ओमिशन यानी आंशिक अशुद्धि बोल रहे हैं, क्योंकि परचेज अकाउंट के डेबिट साइड पे हमने दो हज़ार रुपये का अंकन करना चाहिए था, जो हमने नहीं किया, तो ये लोप अशुद्धि और वो भी आंशिक। परंतु यदि ऐसा होता, ये ट्रांजैक्शन हुई, purchase account debit Ram account credit, तो ना हमने परचेज में लिखा, ना हमने राम के अकाउंट में लिखा, ना हमने डेबिट में लिखा, ना हमने क्रेडिट में लिखा, तो ये पूरी की पूरी इस प्रविष्टि को हम रिकॉर्ड करना भूल गए। तो ये हुई एरर ऑफ कंप्लीट ओमिशन, यानी कि हमने पूर्ण रूप से उसको लिखना ही भूल गए। अगर इसी लेन देन के अंदर हम जानना चाहें कि एरर ऑफ कमीशन क्या होती है, तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, हमें परचेज अकाउंट को दो हज़ार रुपये से डेबिट करना चाहिए था, परंतु हमने दो हज़ार की बजाय केवल दो सौ रुपये से ही उसको डेबिट कर दिया। अब आप देख रहे हैं बच्चों, परचेज अकाउंट इस लेन देन के अंदर दो हज़ार रुपये से डेबिट होना चाहिए था, परंतु हमने उसको डेबिट कितने से किया, केवल दो सौ रुपये से। इसको हम बोलते हैं एरर ऑफ कमीशन।
यानी कि अमाउंट में जो डिफरेंस आ गया वो अट्ठारह सौ रुपये का डिफरेंस आ गया। दो हज़ार रुपये से परचेज अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, क्रय अकाउंट को डेबिट कर देना चाहिए था, परंतु हमने केवल उसके डेबिट में दो सौ रुपये डाले, अट्ठारह सौ रुपये कम डाले, तो ये हो गई एरर ऑफ कमीशन। तीसरी होती है कंपनसेटिंग एरर्स, यानी संपूरक अशुद्धि या फिर बोलिए क्षतिपूरक अशुद्धि। यदि हम गलती से क्रय अकाउंट को यानी क्रय खाते को दो हज़ार रुपये से हमने गलत डेबिट कर दिया है, हमने डेबिट किया, रॉन्ग डेबिट किया, लेकिन क्रय खाते को किया, और उसी के साथ यदि हम एक और अकाउंट कर दें विक्रय अकाउंट यानी कि सेल्स अकाउंट, दो हज़ार रुपये से हमने गलती से उसे एक्सेस क्रेडिट कर दिया, यानी ज़्यादा क्रेडिट कर दिया। उधर देखें दो हज़ार रुपये हमने ज़्यादा डेबिट किए क्रय खाते में, उधर हमने दो हज़ार रुपये विक्रय खाते में डेबिट किए, यानी डेबिट में भी दो हज़ार रुपये आ गए, क्रेडिट में भी दो हज़ार रुपये चले गए, और एक अशुद्धि ने दूसरी अशुद्धि को कंपनसेट कर दिया, यानी एक अशुद्धि ने दूसरी अशुद्धि को संपूरक कर दिया। ट्रायल बैलेंस में इस तरह की कहीं कोई गलती हमें लोकेट नहीं होगी। अब आप यहाँ से समझ सकते हैं क्या ये वाली गलती तलपट से मिल जाएगी, तो इसका आंसर है हाँ, ये तलपट जो है प्रदर्शित करेगा, यानी ये वाली गलती को तलपट प्रदर्शित करेगा। क्या कंप्लीट ओमिशन को तलपट से लोकेट किया जा सकता है? तो इसका आंसर है नहीं, क्योंकि कंप्लीट ओमिशन दोनों साइड से ही हट गई है, ना वो डेबिट में गया ना वो क्रेडिट में गया, इसलिए इसको तलपट लोकेट नहीं कर पाएगा। क्या एरर ऑफ कमीशन को तलपट लोकेट करेगा? तो इसका उत्तर है हाँ, ये करेगा, ये तलपट से प्रदर्शित हो जाएगी। यानी कि आपको दिख रहा है ट्रायल बैलेंस जो है इस गलती को पहचान के हमें बता देगा, इस वाली गलती को भी तलपट से प्रदर्शन उसका हो जाएगा, ये प्रदर्शित करेगा, शो करेगा इसे। क्या कंपनसेटिंग एरर्स ट्रायल बैलेंस से लोकेट हो पाएगी? तो इसका आंसर है नहीं, क्योंकि ट्रायल बैलेंस के डेबिट साइड में भी गलती से इतना अमाउंट चला गया और क्रेडिट साइड में भी इतना अमाउंट चला गया, इसलिए ये गलती हमें पता नहीं चल पाएगी। अब आती है सैद्धांतिक अशुद्धियाँ, यानी एरर ऑफ प्रिंसिपल। आखिर ये अशुद्धि होती कौन सी है? अगर हम इसको बहुत ध्यान से समझे तो ये गलतियाँ इस तरह की गलतियाँ होती हैं जो लेखांकन के सिद्धांतों के विपरीत हम किसी प्रविष्टि को पास कर देते हैं। अब लेखांकन के सिद्धांत क्या कहते हैं, अगर आपको ये समझ में आया हो, इससे सबसे पहले हमने लेखांकन का जब शुरुआत किया था तो दो तरीके की हम लोगों ने खर्चों को लिखा। एक होते हैं पूंजीगत खर्चे।
और एक होते हैं आयगत खर्चे, यानी कि कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अगर किसी कोई हम लोग कोई संपत्ति खरीदते हैं, अगर हम कोई संपत्ति खरीदते हैं, अगर हम किसी संपत्ति को खरीदते हैं तो वो एक पूंजीगत व्यय है, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर है। और कैपिटल एक्सपेंडिचर के संबंधित में हमारे को एक सिद्धांत है कि जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर हो वो एसेट्स के नाम से डेबिट होना चाहिए, यानी कि उस संपत्ति के नाम से डेबिट होना चाहिए। परंतु हम लोग त्रुटिवश या भूलवश हम उसको आयगत मान लेते हैं और जो संपत्ति हमने खरीदी थी उसको क्रय खाते के अंदर डेबिट कर दिया जाता है। अगर ऐसा हुआ, कोई संपत्ति हमने खरीदी, उसको संपत्ति अकाउंट में हमने डेबिट नहीं किया, बल्कि उसको क्रय खाते में डेबिट कर दिया, ऐसी अशुद्धि को हम लोग सैद्धांतिक अशुद्धि या एरर ऑफ प्रिंसिपल कहते हैं। क्या ये तलपट से प्रदर्शित होगी? तो इसका उत्तर है नहीं, ये तलपट से प्रदर्शित नहीं होगी। तो हमें ये समझ में आ रहा है आंशिक अशुद्धि जो लोप की आंशिक हुई है वो तलपट से प्रदर्शित होगी। एरर ऑफ ओमिशन ये भी तलपट से प्रदर्शित हो जाएगी। इसके अलावा किसी भी अशुद्धि को हम तलपट से प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे। तो बच्चों अभी हमने जाना इसके बारे में कि अशुद्धियाँ कितने प्रकार की होती हैं, उसको हम लोग किस तरीके से समझते हैं। अब हम लेखांकन की दृष्टि से जब उनका अशुद्धियों का शोधन यानी rectification करने की कोशिश करेंगे तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि rectification ऑफ एरर यानी उसको शोधन करने की दृष्टि से हमने अशुद्धियों को दो प्रकार में डिवाइड कर दिया, उसको दो प्रकार में वर्गीकृत कर दिया। एक पक्षीय अशुद्धि यानी वन साइडेड एरर, एक पक्षीय अशुद्धि, और ये है यहाँ पे दूसरा प्रकार है द्विपक्षीय अशुद्धि यानी टू साइडेड एरर। एक पक्षीय अशुद्धि उनको दो तरीके से उनका शोधन किया जा सकता है, उनको रेक्टिफाई किया जा सकता है। By open a suspense account यानी उचंती खाता खोलकर, by open a suspense account, by open a suspense account यानी उचंती खाता खोलकर, या विदाउट सस्पेंस अकाउंट।
तो आप यहाँ से समझ रहे होंगे एक पक्षीय अशुद्धि हम किसे कहते हैं, जो केवल एक ही खाते को किसी तरह से उसके ऊपर असर डाल रही है, यानी कि केवल डेबिट पक्ष की ओर या तो उसका असर आ रहा है या फिर उसका असर क्रेडिट पक्ष की ओर आ रहा है। अगर एक ही पक्ष के ऊपर उसका असर आ रहा है तो उसको हम लोग सस्पेंस अकाउंट या तो खोल सकते हैं या बिना सस्पेंस अकाउंट खोले खोल सकते हैं। द्विपक्षीय जितनी भी अशुद्धि होती हैं वो अशुद्धियाँ होती हैं जो दो अकाउंट्स को इफेक्ट करती हैं, उनको हम लोग एक रेक्टिफाइड जर्नल एंट्री बनाते हैं। रेक्टिफाइड जर्नल एंट्री यानी कि एक नई प्रविष्टि हम लोग यहाँ पे बनाएंगे, नई प्रविष्टि हम लोग पास करेंगे जो कि अशुद्धियों का शोधन करेगी। अब कैसे करते हैं इसको एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं और बताते हैं। पहले हम ये वन साइडेड एरर लेते हैं। इसका एग्जाम्पल नंबर एक, विक्रय खाते का योग दो हजार रुपये कम पाया गया। तो यहाँ पे हमें पता लग रहा है विक्रय खाता यानी सेल्स अकाउंट, विक्रय खाता यानी कि सेल्स अकाउंट। अगर सेल्स अकाउंट का टोटल दो हज़ार रुपये कम है या सेल्स बुक का टोटल दो हज़ार रुपये कम है तो ये एक पक्षीय अशुद्धि होगी, क्योंकि सिर्फ गलती हमें कहाँ मिल रही है, विक्रय खाते में यानी कि सेल्स अकाउंट में। वन साइडेड एरर दो तरीके से ठीक की जा सकती है, या तो हम सस्पेंस अकाउंट खोलें या बिना सस्पेंस अकाउंट। मैंने आपको दोनों तरीके से करके दिखाता हूँ। अगर हम सस्पेंस अकाउंट खोलना नहीं चाहते और हम इस अशुद्धि को ठीक करना चाहते हैं तो विक्रय खाते का टोटल दो हज़ार रुपये कम पाया गया। हमें पता है अगर सेल्स अकाउंट को डेबिट करेंगे यानी उसके, उसको अगर उसके अकाउंट के नाम पक्ष में डालेंगे तो उसका बैलेंस कम हो जाएगा, अगर उसको क्रेडिट करेंगे तो उसका बैलेंस बढ़ जाएगा। यहाँ पर हमें इस गलती में दिखाई दे रहा है, इस त्रुटि में हमें स्पष्ट हो रहा है कि इसका दो हज़ार रुपये का बैलेंस कम पाया गया। इसको ठीक करने के लिए हमें दो हज़ार रुपये इसके बढ़ाने पड़ेंगे और अगर हमें इसको बढ़ाना है तो हम इसके क्रेडिट साइड पर लिखेंगे बाय अंडरकास्ट ऑफ सेल्स अकाउंट दो हज़ार रुपये। तो बच्चों यहाँ से बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है कि हमने दो हज़ार रुपये उसके क्रेडिट साइड पे डाल दिए, यानी दो हज़ार रुपये के जो कम था वो दो हज़ार रुपये बढ़ गया। तो ये था कि किस तरीके से बिना सस्पेंस अकाउंट खोले हमने इस अशुद्धि को ठीक कर दिया। अब दूसरा है, अगर हम सस्पेंस अकाउंट खोल के इसको ठीक करना चाहते हैं तो हम कैसे करें? हम एक जर्नल एंट्री का फॉर्मेट तैयार करेंगे, रोजनामचा का फॉर्मेट तैयार करेंगे और उस रोजनामचे के फॉर्मेट में जो हमें पता है क्या-क्या विवरण हम लोग लिखते हैं, यहाँ पे पृष्ठ संख्या लिखेंगे, कितना नाम पक्ष, कितना जमा पक्ष। सस्पेंस अकाउंट हमें खोलना है, एक जर्नल एंट्री पास करेंगे। सस्पेंस अकाउंट हमें बढ़ाना है तो हमें पता चला सेल्स अकाउंट को हमें क्रेडिट करना है क्योंकि सेल्स अकाउंट हमें बढ़ाना है, पर डेबिट साइड पे हम उसे सस्पेंस अकाउंट, तो यानी हम इसकी रेक्टिफाइड जर्नल एंट्री बनाएंगे। सस्पेंस अकाउंट डेबिट यानी उचंती खाता account debit to sales account दो हज़ार रुपये। यानी यहाँ बिल्कुल इस उदाहरण से स्पष्ट होता है एक पक्षीय अशुद्धियों को ठीक करने के दो तरीके हैं, या तो आप सस्पेंस अकाउंट खोलें यानी उचंती खाता तैयार करें, या बिना सस्पेंस अकाउंट खोलें। अगर हमें बिना सस्पेंस अकाउंट खोले अगर वो ठीक करना है तो हम उस अकाउंट के उस साइड के ऊपर उतनी राशि को लिख देंगे जितनी राशि कम या ज़्यादा मिलती है। जैसे कि हमारे इस उदाहरण के अंदर दो हज़ार रुपये कम पाए गए तो हमने उसको दो हज़ार रुपये क्रेडिट में डाल दिया, क्योंकि हमें पता है सेल्स अकाउंट को क्रेडिट करने से वो बढ़ जाता है, तो हमने दो हज़ार रुपये उसके क्रेडिट साइड पे डाले और सेल्स अकाउंट का टोटल योग जो है वो दो हज़ार रुपये बढ़ गया। अगर हम इसी एरर को उचंती खाता खोलकर ठीक करना चाहते तो हम इस तरीके से एक जर्नल एंट्री पास करेंगे। सस्पेंस अकाउंट डेबिट साइड पे दो हज़ार रुपये, सेल्स अकाउंट क्रेडिट दो हज़ार रुपये। तो ये एक पक्षीय अशुद्धियों को ठीक करने के दो तरीके और एक उदाहरण की सहायता से हमने दोनों आपको स्पष्ट किए। अब हम जानेंगे कि द्विपक्षीय अशुद्धियों का किस तरीके से शोधन किया जाता है। एक उदाहरण हम लेते हैं। हमने एक व्यवसायी ने प्लांट एंड मशीनरी एक लाख रुपए की क्रय की, जिसको त्रुटिवश क्रय खाते में लिख दिया गया। बच्चों, अगर हम इस उदाहरण को बहुत ध्यान से देख रहे हैं, प्लांट एंड मशीनरी अगर हमने एक लाख रुपए की खरीदी है तो प्लांट एंड मशीनरी के अकाउंट में डेबिट करना चाहिए था, परंतु गलती से हमने उसको परचेज अकाउंट में डेबिट किया। यानी ये दो पक्षीय शुद्धि हो गई। एक plant and machinery account debit होना चाहिए था जो नहीं हुआ, क्रय अकाउंट यानी परचेज अकाउंट वो डेबिट हो गया जो कि नहीं होना चाहिए था। तो ये दोनों दो पक्षीय शुद्धि हो गई। प्लांट मशीनरी अकाउंट में भी गड़बड़ है और क्रय अकाउंट में भी गड़बड़ है। तो हम देखते हैं कि किस तरीके से इसका rectification किया जाए। जब हमने प्लांट मशीनरी खरीदी तो हमें सही एंट्री यानी करेक्ट एंट्री क्या बनानी चाहिए थी, करेक्ट क्या है और हमसे गलत क्या हुआ, त्रुटि क्या हुई, यानी कि रॉन्ग हमसे क्या हुआ। दोनों को अगर एक बार स्पष्ट रूप से देखेंगे तो आपको स्पष्ट होगा कि आखिर इसको सही कैसे किया जाए। अगर हमने प्लांट एंड मशीनरी एक लाख रुपए की खरीदी थी तो हमें इसकी एंट्री बनानी चाहिए थी plant and machinery account debit to name of seller, जो भी जिसने जिससे भी हमने खरीदी है, एक लाख रुपया। ये सही एंट्री है। पर जैसा कि ये हमें बता रहा है कि हमने त्रुटिवश उसको क्रय खाते में लिख दिया, यानी हमने इसकी एंट्री बनाई purchase account debit to name of a person, जिससे हमने उसको खरीदा एक लाख रुपए। अब इन दोनों प्रविष्टियों को देखने से, तुलनात्मक अध्ययन करने से बिल्कुल हमें स्पष्ट हो रहा है कि नेम ऑफ सेलर अपनी जगह सही है, यानी क्रेडिट साइड सही है। प्लांट एंड मशीनरी को डेबिट होना चाहिए था जो नहीं हुआ, परचेज अकाउंट को हमने डेबिट कर दिया जो नहीं होना चाहिए। अब इसको ठीक कैसे करें? जो परचेज अकाउंट हमने गलती से डेबिट किया हम उसको क्रेडिट कर देंगे, और जो प्लांट एंड मशीनरी हमें डेबिट करनी चाहिए थी वो हमें डेबिट कर देना चाहिए। यानी हम इसकी रेक्टिफाइड जनरल एंट्री बनाएंगे, plant and machinery account debit to purchase account, to purchase account एक लाख रुपए।
अब आपको यहाँ से बिल्कुल स्पष्ट हो रहा होगा कि जो अकाउंट हम गलती से डेबिट कर देते हैं उसको ठीक करने के लिए वापस हम उसको क्रेडिट कर देते हैं, और जो अकाउंट हमें सही तरीके से डेबिट करना चाहिए हम उसको डेबिट साइड पर लिख देते हैं। इस तरीके से ये एंट्री पास करके इस टू साइडेड एरर को हम ठीक कर सकते हैं। और अभी हमने इससे पहले सीखा था कि जो द्विपक्षीय अशुद्धि होती हैं यानी टू साइडेड एरर होती है, उसको ठीक करने के लिए रेक्टिफाइड जनरल एंट्री बनाई जाती है जिसमें सस्पेंस अकाउंट का कहीं कोई जिक्र नहीं होता। तो ये है द्विपक्षीय अशुद्धि। एक और उदाहरण लेते हैं। अ, इसके अंदर अगर हम चाहें तो बहुत सारे उदाहरण को एक साथ इकट्ठा भी कर सकते हैं। जैसे परचेज अकाउंट, परचेज अकाउंट यानी क्रय खाता यानी का योग दो हज़ार रुपये कम पाया गया। अब आप देख रहे हैं ये जो हमने उदाहरण लिया है, जो हमने एग्जाम्पल लिया है, इसमें परचेज अकाउंट का टोटल दो हज़ार रुपये कम है। तो सिर्फ गलती एक पक्ष में है और वो पक्ष है purchase account, one sided error. अभी हमने सीखा था कि वन साइडेड एरर अगर एरर आ जाती है तो उसको ठीक करने के लिए या तो सस्पेंस अकाउंट ओपन करें या विदाउट सस्पेंस अकाउंट, जैसा भी प्रश्न के अंदर हमें निर्देश दिया जाए हम उसके अनुसार उसको हल करें। तो मैं दोनों तरीके से एक बार फिर करके दिखाता हूँ। अगर हमें सस्पेंस अकाउंट खोलना है तो हमें पता है क्रय खाता यानी परचेज अकाउंट अगर डेबिट किया जाए तो बढ़ेगा, क्रेडिट किया जाए तो घटेगा। अगर त्रुटि हमें दिखाई दे रही है, कम पाया गया, ठीक करने के लिए उसको बढ़ाना पड़ेगा और बढ़ाने के लिए उसे हमें डेबिट करना है, यानी रेक्टिफाइड एंट्री बनेगी परचेज अकाउंट को हम डेबिट करें टू सस्पेंस, अगर हम सस्पेंस अकाउंट खोलना चाहते हैं तो दो हज़ार रुपये वहाँ लिखा हुआ है तो हम दो हज़ार रुपये से सस्पेंस अकाउंट खोल के इस एंट्री को यानी उदाहरण नंबर दो को हम उसे ऐसे ठीक कर सकते हैं। अगर हम इसको चाहते हैं कि बिना सस्पेंस अकाउंट खोले इसको ठीक किया जाए तो हम परचेज का एक अकाउंट तैयार करेंगे। ये परचेज अकाउंट है।
के डेबिट और क्रेडिट। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, परचेज अकाउंट को डेबिट करने से इसका बैलेंस बढ़ता है, क्योंकि हमें कम टोटल मिल रहा है, इसको बढ़ाना है। इसके डेबिट साइड पे हम इसको यहाँ पर to undercast of purchase account लिख देंगे। दो हज़ार रुपये की अमाउंट को डेबिट साइड पे लिखेंगे और ये एरर ठीक हो गई बिना सस्पेंस अकाउंट, बिना उचंती अकाउंट खोले। तो ये दो चीज़ें हमें क्लियर होती है इन दो उदाहरण से। तीसरा उदाहरण हम लेते हैं, परचेज ऑफ गुड्स, यानी कोई माल हमने खरीदा दो हज़ार रुपये का, entered in sales, entered in sales book. अब आप देखें ये ऐसी एरर है जो परचेज अकाउंट को भी इफेक्ट कर रही है, सेल्स अकाउंट को भी इफेक्ट कर रही है और साथ ही साथ उस अकाउंट में भी गड़बड़ आई है जहां से हमने ये माल खरीदा है। अगर हमने परचेज ऑफ गुड्स दो हज़ार रुपये का माल अगर हमने खरीदा है तो हमें एंट्री बनानी चाहिए थी purchase account debit to name of person दो हज़ार रुपये। ये सही है, परंतु हमने क्या किया, उसको सेल्स बुक में लिख दिया, यानी कि हमने एंट्री पास की name of person account debit to sales दो हज़ार रुपये। बच्चों आप देख रहे होंगे कि ये गलत एंट्री हमसे पास हुई और ये सही एंट्री। अब ये एक ऐसी एंट्री है जो परचेज को भी असर कर रही है, सेल्स को भी असर डाल रही है और साथ ही साथ जिससे हमने ये ट्रांजैक्शन किया है, जिससे ये लेन देन हमने किया है, उसको भी प्रभावित कर रही है। इसको कैसे ठीक किया जाए? इसको ठीक करने का तरीका, जो एंट्री हमने सही पास की है वो तो हमें करनी ही करनी है, परंतु जो गलत एंट्री हमने पास की है उसको हम विपरीत एंट्री पास कर देंगे, यानी नेम को हम क्रेडिट करेंगे, सेल्स को हम डेबिट करेंगे, तो इसका प्रभाव शून्य हो जाएगा और जो एंट्री हमें, जो प्रविष्टि हमें पास करनी चाहिए थी उसको हम पास करेंगे। इसको करके दिखाते हैं। Purchase account debit, sales account debit to name of person, यानी कि ये एंट्री तीन अकाउंट को इफेक्ट कर रही है, दो हज़ार रुपये परचेज अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, जो हमने कर दिया। दो हज़ार रुपये से सेल्स अकाउंट को हमने डेबिट इसलिए किया क्योंकि हमने सेल्स अकाउंट को गलती से क्रेडिट कर दिया था और जिस व्यक्ति से ये ट्रांजैक्शन हुई उसको हमने वापस चार हज़ार रुपये से क्रेडिट किया क्योंकि उसको हमने दो हज़ार से डेबिट कर दिया था, उसको ठीक करने के लिए, उसका प्रभाव शून्य करने के लिए उसको क्रेडिट किया। साथ ही साथ दो हज़ार रुपये और हमें करने पड़े क्योंकि दो हज़ार रुपये उसके क्रेडिट साइड पे आना चाहिए था। इससे ये स्पष्ट होता है कि कितनी तरह की अशुद्धियाँ हो सकती है। ये द्विपक्षीय अशुद्धि थी, उसको कैसे ठीक किया। ये वन एक साइडेड वन साइडेड एरर थी, इसको हमने सस्पेंस अकाउंट और बिना सस्पेंस अकाउंट के कैसे ठीक किया। और ये ऐसी एरर है जो एक साथ तीन खातों को प्रभावित कर रही है और अगर ऐसी एरर आए तो उसको कैसे ठीक किया जाता है। तो बच्चों, इन सारे उदाहरण को देखने के पश्चात हमें स्पष्ट होता है कि rectification ऑफ एरर यानी अशुद्धियों का शोधन करने के लिए हम दोबारा से एक रेक्टिफाइड जनरल एंट्री पास करते हैं और उस रेक्टिफाइड जनरल एंट्री के पास करने से जितनी भी हमसे गलतियां हुई थी वो सारी गलतियां अपने आप स्वतः ही ठीक हो जाती हैं। मुझे आशा है और विश्वास है कि आप लोगों को ये सारा का सारा हमारा इस विषय का जितनी भी विषय वस्तु थी आपको समझ में आई होगी और rectification ऑफ एरर आपको बहुत अच्छे से स्पष्ट हो गया होगा। इस वीडियो के अंक के लिए यहीं तक, धन्यवाद।